Microsoft Excel data analysis के अंदर इस प्रोग्राम की हैसियत रीढ़ की हड्डी की तरह है। आप किसी भी फील्ड में चले जाएं, Microsoft Excel ज़रूर यूज़ होता है। आप छोटी से छोटी कंपनी से लेके बड़ी से बड़ी कंपनी में जाएं, Microsoft Excel यूज़ होता है। क्यों यूज़ होता है? क्योंकि एक्सेल के अंदर डेटा को ऐड करना, यानी कि सेल्स के अंदर डेटा को ऐड करना और स्प्रेडशीट को बनाना बहुत आसान है as compare to a lot of other softwares. तो आज से हम देखने वाले हैं कि Microsoft Excel को इंस्टॉल कैसे करना है। Microsoft Excel यानी कि Microsoft Office 365 के एक्सेल को यूटिलाइज़ करते हुए डेटा एनालिसिस कैसे करना है। बेसिक्स से लेके एडवांस लेवल के जितनी वीडियोस हैं Microsoft Excel को लेके वो हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि टाइम ज़ाया किए बगैर कि Microsoft Excel होता क्या है। Microsoft Excel जो है बेसिकली जो Microsoft कंपनी है जिसकी विंडो बनी है उसी का सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे Microsoft ऑफिस लिखे हैं आप तो आपको इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें नज़र आ जाएंगी। लेकिन अगर आप Microsoft Office 365 लिखते हैं तो ये आपको इस तरीके से इंस्टॉल करने को मिलता है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम गूगल पे जाके ऑफिस 365 लिखते हैं। इसके अंदर जाने के बाद जो तरीका मैंने Telegram के अंदर बताया था और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मौजूद है या पिन कमेंट में मौजूद है कि किस तरीके से आपने फ्री में ऑफिस 365 को एज ए डेवलपर यूज़ करना है। तो मैंने उसी तरीके से अपना अकाउंट बनाया यहाँ पे। तो यहाँ पे अकाउंट बनाने के बाद 365 पे ऑलरेडी मैं Microsoft ऑफिस को यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखें कि Microsoft ऑफिस को यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप ऑफिस ऐप्स 365 को इंस्टॉल करने के बाद आप उसे देख सकते हैं। बेसिकली जो लिंक है उसका वो मैं यहाँ पे भी पेस्ट कर देता हूँ, बल्कि आप लोगों को बता देता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो कि किस तरीके से आपने इंस्टॉल करना है Microsoft Office 365 को। ठीक है, तो यहाँ पे गूगल को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ऑफिस 365 फ्री डाउनलोड लाइफ टाइम। लिखने के बाद यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करते हैं और ये पहली ही वीडियो है, get download and install genuine M S Office 365 for life time free. ठीक है, तो ये पहली ही वीडियो जो आएगी इस तरीके से थंबनेल होगी। इसके ऊपर आप क्लिक करके सारा प्रोसीजर यहाँ पे बताया हुआ है।
उर्दू के अंदर या हिंदी के अंदर, तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसे बंद करता हूँ। इंस्टॉल, अ, अकाउंट बनाने के बाद, इंस्टॉल करने के बाद आपके पास जो ऐप्स हैं वो ये हैं: Outlook, OneDrive, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, SharePoint, Teams, Yammer, admin. यहाँ पे आप डिफरेंट यूज़र्स भी ऐड कर सकते हैं। पावर बी आई भी इसके अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा और डिफरेंट अदर एप्लीकेशंस भी मिल जाएंगी। अगर ऑल ऐप्स के अंदर मैं क्लिक करूँ तो ये देखें, ये सारी ऐप्स हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली हैं। बेबहा ऐप्स इसके अलावा और भी हैं, ठीक है। तो अगर एक्सप्लोर योर ऐप्स करें तो यहाँ पे आप देखें कि आपके पास ये सारी ऐप्स जो हैं फ्री में आपको Microsoft की तरफ से मिल रही हैं, जस्ट बीइंग अ डेवलपर, ठीक है। तो हम यहाँ पे टाइम ज़ाया किए बगैर ये ऑल ऐप्स और ये इनको देखने के बजाय हम यहाँ पे अब एक्सेल को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैंने एक्सेल को इंस्टॉल कर लिया, स्टार्ट पे गया, बल्कि यहाँ पे एक्सेल को लिखा। लिखने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके से शीट ओपन होगी। सबसे पहला काम आपने क्या करना है, अकाउंट में जाके यहाँ पे अपना अकाउंट ऐड करना है। मैंने Codanics का अकाउंट बना के उसको ऐड कर लिया। आप अपना अकाउंट यहाँ पे ऐड करें ताकि जितना भी आप काम करें वो सारा वन ड्राइव में आपके स्टोर होता रहे। तो ये सारी ऐप्स जो हैं आपकी रजिस्टर्ड भी हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे इसको कर लिया। फिर दूसरा काम मैंने क्या किया, मैं इसको बंद करता हूँ, दोबारा से एक्सेल चलाते हैं। अब यहाँ पे हम एक्सेल की नोटबुक को ओपन करते हैं, ठीक है, ब्लैंक को। अब एक्सेल कुछ इस तरीके से आपको नज़र आएगा। मैं अपनी विंडो को छोटा करता हूँ ताकि आपको इजीली समझा सकूँ। यहाँ पे आपको एक्सेल इस तरीके से नज़र आने वाला है। ये एक डब्बा और इस तरह के मिलके काफ़ी सारे डब्बे, इनको सेल्स बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया सेल, ये होगी रो, ये हो गया कॉलम, रो, कॉलम और सेल। ए वन, ए का मतलब है कि यहाँ से लेके ए और यहाँ पे जब रो मिलती है तो उसको ए वन बोलते हैं। ये कॉलम हो गया बी फोर, ये कॉलम हो गया सी सिक्स। तो इस तरीके से आप जिस भी कॉलम पे सिलेक्ट करके लिखते हैं तो यहाँ पे उसका कॉलम नंबर आ जाता है, ठीक है। तो cut, copy, paste, format, enter यहाँ पे है। फॉन्ट चेंज कर सकते हैं आप कुछ भी लिख के यहाँ पे, ठीक है। डिफ़ॉल्ट कैलिब्री फॉन्ट होता है इसका, ठीक हो गया। फिर आप कलर चेंज कर सकते हैं जैसे Microsoft वर्ड में करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ Codanics। Codanics लिखने के बाद यहाँ पे इसको मैं बड़ा फॉन्ट कर सकता हूँ, छोटा कर सकता हूँ, हाईलाइट कर सकता हूँ और इसको मैं नो फिल कर सकता हूँ, कलर इसका चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। डिफरेंट किस्म के पंगे ले सकता हूँ यहाँ से, ठीक है। तो बेसिकली ऑटोमेटिक ये वाला रहता है। इसको मैं ऊपर वाले सेल में, नीचे, दरमियान में इस तरीके से अलाइन कर सकता हूँ, ठीक है। मर्ज कर सकता हूँ दो से तीन सेल को। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूट्यूब, तो मैंने इन दोनों को अगर मर्ज करना है तो इन दोनों का एक ही सेल बन जाएगा, ठीक है। तो ये देखें, तो इस तरीके से एक सेल बन गया और दूसरी चीज़ डिलीट हो गई। अगर मैं यहाँ पे इसके आगे यूट्यूब को पेस्ट करता तो मैं दोनों को सिलेक्ट करके अगर मर्ज करता तो ये टेक्स्ट यहाँ पे आ गया, तो ए, ए वन और बी वन यहाँ पे मर्ज हो गए हैं, ठीक है। तो इसको सिंपली यहाँ पे क्लिक करूँगा तो वन मर्ज हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इनको देख सकते हैं। फिर यहाँ पे नॉर्मल, बैड, गुड, न्यूट्रल, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे आएंगी, ठीक है। अब आहिस्ता आहिस्ता हम सभी चीज़ों को देखते हैं। मैं यहाँ से अगेन इसको रिमूव करता हूँ। जैसे मैं इसको कैंसिल करता हूँ तो ये वन ड्राइव ऑलरेडी जो आपका अकाउंट आपने लिखा हुआ है उसके अंदर आपकी सेव हो जाएगी फ़ाइल। इसको आप सेव करें कोई भी बुक का नाम देख के, तो आपकी ये फ़ाइल सेव हो जाएगी। जब आप इसको बंद करेंगे तो ये फ़ाइल ऑलरेडी वहाँ पे सेव हो चुकी होगी, ठीक है। अब मैं एक्सेल को दोबारा चलाऊँगा जब, तो आप देखिएगा कि यहाँ पे बुक वन फाइल यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है। अगर आप इसको ऑटो सेव पे लगाएंगे तो ये देखें ये ऑटोमेटिकली आपके कंट्रोल एस दबाने के बगैर भी यहाँ पे सेव होती जाएगी। Otherwise you have to click on this every time, ठीक है। जब ये ऑफ होगा तो ऑटो सेव नहीं होगा। तो इस तरीके से इंसर्ट है, पेज लेआउट है, फार्मूले हैं, इसके अंदर डेटा है, रिव्यू है, व्यू है, हेल्प है, इन सारी चीज़ों को हम देखने वाले हैं। ठीक हो गया जी। तो अब बकल अप कर लें, हम पहली प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे वेलकम टू एक्सेल, ये यहाँ पे जब आप पहली फाइल चलाएंगे उसके ऊपर ये वेलकम टू एक्सेल भी आएगा, टेक अ टूर टू एक्सेल। इस पर क्लिक करें, क्रिएट करें, तो दस इजी स्टेप के अंदर हमें ये बताने वाले हैं कि एक्सेल कैसे चलता है, और बेसिकली मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा each and every step in detail. यहाँ पे जब भी कोई नंबर लिखते हैं हम, फॉर एग्जांपल एडिशन का फंक्शन हमने किस तरीके से यहाँ पे परफॉर्म करना है, हमारे पास यहाँ पे कुछ चीज़ें और साथ में हमें यहाँ पे कंडीशंस दी हुई हैं। तो हमने क्या करना है, add numbers like a champ. Here are some ways to add numbers in Excel. यहाँ पे उसने कहा है सिलेक्ट करें इस सेल को, ठीक है, फिर आप टाइप करें ये वाला फार्मूला। तो मैं यहाँ पे ला के इक्वल टू टाइप करता हूँ, सम लिखता हूँ, टैब दबाता हूँ, टैब का फंक्शन दबाया, बटन दबाया सॉरी, यहाँ पे इतनी सारी को मैंने सेलेक्ट कर लिया और ब्रैकेट बंद कर दी। तो इसने क्या किया, इन सभी को जमा कर दिया। ठीक हो गया। दूसरा तरीका ये है कि यहाँ पे आके मैंने आल्ट इक्वल टू दबा दिया तो ऑटोमेटिकली उसने ऊपर वाले सारे जमा कर दिए। तीसरा तरीका इसको ऐड करने का ये है कि मैंने यहाँ पे ऑटोसम का बटन दबा दिया। ठीक है। अब यहाँ पे चौथा तरीका वो जो पूछ रहा है वो ये करना है, now add only the numbers over fifty. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू लगाने के बाद आप यहाँ पे भी फार्मूला लिख सकते हैं और यहाँ पे भी। ठीक है, तो मैं बेसिकली यहाँ पे भी लिख देता हूँ फार्मूला और यहाँ पे भी लिख देता हूँ। यहाँ पे वो कह रहा है फार्मूला लिखें कि अगर पचास से बड़ी कोई चीज़ें सिर्फ उन्हें जमा करना है। ठीक है, सम इफ़ करने के बाद इस पर क्लिक करें या टैब का बटन दबा दें। मैं अक्सर टैब दबाता हूँ, तो इसके अंदर लिखना है सम इफ़ दीज ऑल, ठीक है, कॉमा, फिर उसके बाद कंडीशन लगानी है, सॉरी इसको इसके अंदर कंडीशन लगानी है ग्रेटर देन 50 की, ठीक है। तो उसके ये फार्मूला बता रहा है सम करें अगर रेंज और रेंज है ये वाली क्राइटेरिया है दैट दैट दिस, ठीक है, तो उसके बाद आपने एंटर दबा देना है। तो बेसिकली इसने क्या किया, सिर्फ वो नंबर्स ऐड किए हैं जो सौ पचास से ऊपर हैं, ठीक हो गया। अगर यहाँ पे मैं कहूँ कि सिर्फ 50 से कम वाले करने हैं तो एंटर करेंगे तो ये 40 आ गया, 50 से ज़्यादा वाले करने तो ये आ गया। तो इस तरीके से हम सम फंक्शन जो है उसे यूटिलाइज़ करते हैं, ठीक हो गया। अब वो कह रहा है कि सिलेक्ट करें these cells lower right corner of the Excel windows look like this. जब आप ऐसे करते हैं तो ये इस तरीके से आपको रेंज बता देता है, ठीक है, कि कौन से नंबर जहाँ यहाँ पे ऐड हो रहे हैं। अब आप यहाँ पे देखें कि अगर आप इस पे क्लिक करें तो अब क्या हुआ है, बेसिकली ये भी ऐड हुए हैं और ये भी ऐड हुआ है। क्या हुआ है कि आपने सम किया है इसको, इसको प्लस 100, ठीक है, तो आप देखें आपके पास 200 आ गया। कैसे, 20 जमा 20 40, 10 50 10 60 और 40 100, और उसके अंदर हमने 100 और ऐड किया। इसका मतलब ये है कि ये वाला सेल और ये सारे सेल प्लस 100, ये 100 आ गया। अगर मैं यहाँ पे 200 कर दूँ तो क्या होगा, 300 हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप डबल क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ ऐड हो रही है, ठीक है। फिर अगली चीज़ more about sum if function. अब आपने जो कंडीशन लगाई थी यहाँ पे देखें ग्रेटर देन 50 वाले किए, यहाँ पे greater than and equal to 50 वाले, यानी कि इसमें 50 भी इंक्लूडेड है, यहाँ पे 50 इंक्लूडेड नहीं है, सिर्फ 100 है जो ग्रेटर देन 50 है। यहाँ पे इसका मतलब है greater than 50 and also involve 50 inside, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जब आपने यहाँ पे फंक्शन को प्लस माइनस किया है, एडिशन की है, तो आपने greater than and equal to का फंक्शन भी लगाया, ठीक हो गया। तो इस तरीके से आप सम फंक्शन को देख सकते हैं, ठीक हो गया। पहली चीज़ ये होगी ऐड, ठीक है। ये हमने कितने तरीकों से देखा, 4-5 तरीकों से, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पे सम का लिख दें, आल्ट इक्वल टू दबा दें, ऑटो सम दबा दें यहाँ से, ठीक है। बाय द वे आप ऑटो सम पे लेके जाएंगे, नीचे वो आपको फार्मूला भी दे देगा, ठीक हो गया। तो सिंपल सा तरीका है यहाँ पे। अब चलते हैं जी हम दूसरी चीज़ पे।
फिल। फिल का मतलब क्या है कि ऑटोमेटिकली आप फॉर एग्जांपल यहाँ पे आते हैं तो इसका मतलब है कि ये रो वाइज सम कर रहा है, 50 और 50 यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनको इक्वल करके सम कर रहा है। एक तरीका ये है कि यहाँ से आप सेल को पकड़ें और नीचे ले आएँ तो ऑटोमेटिकली सारा फार्मूला जो यहाँ का लगा हुआ था इन दोनों का वो नीचे भी आ गया सभी के ऊपर, ठीक है। पहला तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि यहाँ पे डबल क्लिक कर दें, ठीक है, तो इस तरीके से भी सारा कुछ आ जाएगा। एक और तरीका है कि यहाँ पे आप कंट्रोल डी दबा दें, सॉरी यहाँ पे आके कंट्रोल डी दबाएं, ठीक है, तो ये सारा कुछ नीचे आ जाएगा। उन्होंने कहा click and drag the selected these four cells and then press control D. मतलब ये उन्होंने ये कहा है कि आप ऐसे ये तीन सेलों को सिलेक्ट करें, कंट्रोल डी दबाएंगे, कंट्रोल डी दबाएंगे, सॉरी इन सभी को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी दबाएंगे तो जो फार्मूला एक में लगा हुआ वो सभी में आ गया। यहाँ पे मैंने आपको ड्रैग करने का बताया। अब यहाँ पे रख के इसको भी सिलेक्ट करके कंट्रोल डी दबाएंगे तो सारा कुछ आपका फार्मूला लग जाएगा ऊपर वाला, ठीक है, ऊपर से नीचे वाला लगेगा। लेकिन अगर आप इनको ऐसे ड्रैग करेंगे तो ये फार्मूला इस साइड पे जाएगा। दूसरी बात, अगर इसको आप डबल क्लिक करेंगे तो ये नीचे को आना चाहिए, otherwise you have to drag this. तो सारा फार्मूला यहाँ से यहाँ आ गया। आप इसको कॉपी करके भी यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल वी करके, तब भी ये वही फार्मूला आएगा। तो आपके पास काफ़ी ज़्यादा तरीके हैं। यहाँ पे उसने क्या बताया कि आप ड्रैग कर लें, ठीक है, Excel will automatically pop up everything. Click the yellow cell and fill again by dragging the fill like this, ठीक है। तो हमारे पास कंट्रोल डी वाला फंक्शन है, ड्रैग वाला फंक्शन है और इसको डबल क्लिक करने वाला फंक्शन है। तीन दफ़ा करने से हम फिल कर लेते हैं। अब यहाँ पे fill hand to copy this, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये चेक करें ज़रा, प्रोड्यूस और उसका फ्रूट, ठीक हो गया। अब हमने क्या करना है, चेक करें, ठीक है, हमने दोनों को सिलेक्ट किया, डबल क्लिक किया तो यार ये सारे नीचे आ गए। अब वीक वन है, ठीक है, वीक वन, वीक टू, वीक थ्री, मैंने डबल क्लिक किया वो नीचे आ गए, ठीक हो गया। अगर आप चाहें तो इन सभी को सिलेक्ट करके कंट्रोल डी भी दबा दें तो वो वीक वन ही आएगा। लेकिन जब हम इसको ड्रैग करके नीचे लेके आते हैं तो ये वीक वन, वीक टू, वीक थ्री, वीक फोर आ जाता है, ठीक हो गया। तो इस तरीके से हमें हर एक फंक्शन को यूटिलाइज करना आना चाहिए, ठीक है। लुक सही है, क्वार्टर वन, क्वार्टर टू, क्वार्टर थ्री, क्वार्टर फोर, इस तरीके से आ गया। अब ये दो इंटरवल्स हैं, ठीक है, These two cells, select these two cells and then drag on right side. देखें पंद्रह तीस पैंतालीस, तो जो ट्रेंड इन दोनों के दरमियान चल रहा था वही ट्रेंड आगे चल गया, पंद्रह के वक्फे वाला, पंद्रह तीस पैंतालीस साठ पचहत्तर नब्बे, पंद्रह का पहाड़ा चल रहा है। ठीक हो गया। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो फिल करने के हमारे पास तरीके जो हैं वो ऐसे हैं कि एक सेल पे आप फार्मूला लगाएं और नीचे सभी पे आ जाता है। ठीक हो गया। नेक्स्ट हम चलते हैं अब स्प्लिट के ऊपर। स्प्लिट क्या है? फॉर एग्जांपल ये हमारे पास स्मिथ है फर्स्ट नेम, ठीक है, तो सॉरी यहाँ पे हमारे पास ईमेल चल रहे हैं सारे। ये हमें शो कर रहा है कि ये जो नैन्सी है ये फर्स्ट नेम है और स्मिथ सेकंड नेम है या लास्ट नेम है। तो हमारे पास स्मिथ तो लिखा गया, अगर हम यहाँ पे नैन्सी लिखें नैन्सी आ जाएगा। यहाँ पे हम एनडी लिखेंगे सिर्फ, तो वो क्या कहेगा जी, ऑटोमेटिकली आप फिल कर दें। आपने सिर्फ एंटर दबाना है तो सारे के सारे फिल हो गए। यहाँ पे स्मिथ के बाद आप नॉर्थ लिखेंगे, नॉर्थ, और बाद में यहाँ पे लिखेंगे कोटास, तो वो ऑलरेडी आपको ऑप्शन दे देगा इसको फिल करने की। दूसरा तरीका ये है कि जब ये मैं कंट्रोल ज़ी करता हूँ कि आप कंट्रोल ई भी दबा सकते हैं फ्लैश, इसको फिल फ्लैश करने के लिए। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल ई दबा देंगे तो ऑटोमेटिकली वो फिल कर देगा। ठीक है, एक तो फ्लैश फिल का मतलब ये है कि आप उठा के नीचे को ले आएँ तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ से जो फार्मूला लगा हुआ है ना इसके अंदर, वो ऑटोमेटिकली उसको देखते हुए आगे ले जाएगा। अब यहाँ पे हमने फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और कंपनी नेम सेपरेट करने हैं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, नैन्सी, ठीक है, इस तरीके से भी लिख सकते हैं नैन्सी। यहाँ पे मैं एनडी लिखता हूँ तो इंटर मारूंगा सारे आ जाएंगे। यहाँ पे लिखता हूँ स्मिथ, स्मिथ के बाद यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करके कंट्रोल ई करता हूँ तो ये आ जाएंगे। कंपनी नेम कॉन्टोसो लिमिटेड डॉट, इसको मैं कंट्रोल ई करूँगा तो मेरे पास सारी कंपनी नेम आ जाएंगी। ठीक है, लेकिन हमने यहाँ पे एक नया फार्मूला लगाना है जिसको हम क्या बोलते हैं, ये देखें, इसको अब देखते हैं हम क्या क्या करना है हमने। मैंने आपको एक सादा तरीके से बता दिया, अब दूसरे तरीके से देखते हैं। इन सभी को हमने सेलेक्ट करना है, उन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है click and drag to the select the cell from Nancy and all over down to Yovono, कर लिया। On the data tab click text to column, data पे जाएं, यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम पे जाएं। अब यहाँ पे वो कह रहे हैं make sure delimited is selected, delimited select कर लिया। डिलिमिटेड का मतलब है कि सेपरेट किस तरीके से करना है। नेक्स्ट करें और यहाँ पे कोमा डिलिमिटेड कर दें क्योंकि कोमा लगा हुआ है। ठीक है, तो ये कोमा हमने लगाया तो ऑलरेडी ये तीन चीज़ों में कन्वर्ट हो गया। कन्वर्ट करने के बाद हम नेक्स्ट कर देंगे इसे। ठीक है, तो नेक्स्ट करने के बाद फिनिश करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये तीनों चीज़ें फिनिश होगी। ठीक है, समझ आई बात की? दोबारा से करते हैं। डेटा टैब पे गए, जाने के बाद टेक्स्ट टू कॉलम किया, डिलिमिटेड किया, नेक्स्ट किया, ओनली कॉलम सेलेक्ट किया एंड नेक्स्ट किया। नेक्स्ट करने के बाद जनरल पे आपने क्लिक करना है एंड देन फिनिश कर देना है। ठीक हो गया। तो इस तरीके से ये आपके पास आ जाएगा। Finally click inside the destination box and type D thirty two, then click, click finish. हमारे पास क्या गलती हुई है, हमने ये मैं कंट्रोल जी करता हूँ, डेटा text to column delimited comma next. अब यहाँ पे वो कह रहा है कि डेस्टिनेशन कहाँ से स्टार्ट करना है। मैं चाहता हूँ कि हम डी और थर्टी टू से स्टार्ट करें। ये डी थर्टी टू से किया, फिनिश किया, तो यहाँ से स्टार्ट होकर सारा पेस्ट हुआ। पहले हम नहीं कर रहे थे तो सी से हो रहा था। तो इस तरीके से भी हम टेक्स्ट टू कॉलम करके भी इसको कर सकते हैं स्प्लिट। ठीक है, पाइथन के अंदर हम डिफरेंट तरीके से करते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसे कर लेंगे। सही हो गया जी। अब इसके और तरीके भी इन्होंने बताए हुए हैं। फॉर एग्जांपल ये फार्मूला लगा के लेफ़्ट टू राइट ये सारा कुछ कर सकते हैं आप, लेकिन जब हमारे पास माउस का फंक्शन है तो मैं मोस्टली वही यूज़ करता हूँ। बेसिकली आप इसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इस फार्मूले को आप देख के equal to left C forty five, C fifty six और ये, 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 ये सारी चीज़ें। मैं इसको नहीं यूटिलाइज़ करता, टू बी वेरी फ्रैंक। मैं जैसे मैंने आपको बताया वैसे करता हूँ। नेक्स्ट चलते हैं हम ट्रांसपोज के ऊपर। ट्रांसपोज का मतलब होता है कि आप कॉपी करके सेल्स को और उन्हें कॉलम में ले आओ, मतलब रोज़ को कॉलम में शिफ्ट कर दो। मैं यहाँ पे ला के कंट्रोल पेस्ट स्पेशल पे जाता हूँ, ट्रांसपोज पे क्लिक करता हूँ, ओके कर देता हूँ। ठीक है, तो ये इस तरीके से हो गया। कैसे किया मैंने, इसको किया कॉपी, सिलेक्ट करने के बाद ये सभी को कॉपी करने के बाद यहाँ पे आया, राइट क्लिक किया, पेस्ट स्पेशल पे गया, ट्रांसपोज पे क्लिक किया, ओके कर दिया। ठीक है, एक और तरीका ये है कि यहाँ पे आके कंट्रोल आल्ट वी किया, पेस्ट स्पेशल खुद ब खुद आ गया। यहाँ पे शॉर्टकट बताया, ट्रांसपोज किया तो जनाबे वाला ये ऐसे ट्रांसपोज हो गया। तो इस तरीके से आप ट्रांसपोज कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पे फार्मूला लिखें। ठीक है, अब यहाँ पे इसको पढ़ते हैं ट्रांसपोज आइडिया। ये वाला आइडिया क्या है कि आप do this by selecting the yellow cells, मतलब आपने इनको नहीं सेलेक्ट करना, येलो सेल्स को सिलेक्ट करना है। This is kind of tricky, so pay close attention. बिल्कुल जी दे रहे हैं क्लोज अटेंशन। यहाँ पे लिखना है ट्रांसपोज, टैब दबा दी मैंने, फिर सी थर्टी थ्री से लेके एच थर्टी फोर तक ये सिलेक्ट करने हैं हमने, ऐसे दबा दिया। ठीक है, बजाय इसके कि हम इसको इस तरीके से ट्रांसपोज कर सकते हैं। लेकिन उसने कहा कि कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबानी है, अकेला एंटर नहीं दबाना, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। इसको दोबारा से करते हैं हम, यहाँ पे आए हम, इक्वल टू ट्रांसपोज लिखा, इसके अंदर C thirty three to H thirty four करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबा दिया, तो ये हमारे पास इस तरह आ जाती है वैल्यू एज ए रिजल्ट, ठीक है। Then click any of the yellow cell to select just one, look at the formula at the top Excel, और इस तरीके से ट्रांसपोज कर दिया जाए उसे। लेट मी सी, यहाँ पे पेस्ट किया, एंटर किया, कुछ भी नहीं हुआ। इसको दोबारा से देखते हैं क्या होता है, कुछ भी नहीं हुआ। तो बेसिकली वो क्या कहना चाह रहे हैं कि आपने इनको ट्रांसपोज करना है ना, तो यहाँ पे ये फार्मूला लिख दें। फॉर एग्जांपल मैंने ये फार्मूला यहाँ पे लिखा, इसको मैंने एंटर किया तो सारे का सारा आ गया यहाँ पे, ठीक हो गया। तो इसने क्या किया, सिर्फ वैल्यूज़ की हैं। अगर हम यहाँ पे एरे फार्मूला लगाना चाहें, वेट अ मिनट, यहाँ पे एक एरर दे रहा है, इसको दोबारा से पढ़ते हैं। वो कह रहे हैं sometimes you don't need to copy and paste this, ठीक है। उसके बाद उसने कहा to transpose the data you need to select same some blank cell first, ये वाले ब्लैंक सेल हैं, इनको सेलेक्ट कर लिया। Since the data on the right has six columns and two rows, ठीक है, you need to select the opposite two columns and six rows, इनको कर लिया select the yellow cells. This is kind of tricky, so pay close attention. While those cells still selected, type the following but don't press enter. Type the following is equal to transpose, sorry, is equal to transpose, और इसके अंदर लिखना है सी थर्टी थ्री सी नहीं एच थर्टी फोर लिख दिया। उन्होंने कहा कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाएं, कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाया मैंने तो ये वाला फार्मूला आ गया। अब देखते हैं अब क्या करना था, हमने सभी को सिलेक्ट करना था। मैं क्या गलती कर रहा था, मैं सिर्फ एक को सिलेक्ट कर रहा था। अब हर किसी का फार्मूला सेम है। क्यों सेम है? क्योंकि ये एक एरे है। एरे क्या होती है, मैंने बड़े अच्छे तरीके से आपको Python ka chilla में बताया हुआ है, आप वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो कौन-कौन सी चीज़ें माइंड में रखनी है, ऑलवेज सेलेक्ट मल्टीपल सेल्स, जो मेरे से गलती हो रही थी। कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाना है आपने, कभी भी एंटर नहीं दबाना।
तो जब आपने ये लिख लिया तो you can not actually make any issue, ठीक हो गया। सॉर्ट And फिल्टर, तो सबसे पहले ये हमारे पास जनाबे वाला हमारे पास sort and filter with ease, ये एक फंक्शन है। Let's say you want to, you went to the you want the departments in alphabetic order, click the department column and then click home. ये डिपार्टमेंट पे गए, होम पे गए, ठीक है, देन सॉर्ट And फिल्टर पे जाना है, ये सॉर्ट And फिल्टर पे गए, जाने के बाद सॉर्ट ए टू जी कर देना है। तो ये अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में आ गए, B D M A B C D वाले ऑर्डर में आ गए, ठीक है। एक तो ये हो गया। तो दूसरा क्या है, हम दिसंबर पे जाते हैं, मैं चाहता हूँ कि दिसंबर की सैलरीज जो हैं वो क्या करें जनाब, लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट में जाएं। मैंने अगेन इस पे गया लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, तो ये देखें जो इस तरीके से ये, ये सॉर्ट होगी सारी, ठीक है। दिसंबर के ऊपर क्लिक करके आप ये कर सकते हैं लार्जेस्ट टू स्मॉलर। अगर आपने नवंबर के हिसाब से करना है तो इसको कर सकते हैं लार्जेस्ट टू स्मॉलर। अगर आपने अक्टूबर को स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो सैलरीज का होगा तो वो कम से ज़्यादा होगा, डिपार्टमेंट का होता है ए से जी कम से ज़्यादा है और जी से ए ज़्यादा से कम है, ठीक है। मतलब उल्टी इन्वर्स चलनी पड़ेगी गिनती जो है। वो कहते हैं now you filter the data so that only the bakery rows appear, plus press control A to select all of the cells and then click home sort filter. Control A सभी को सिलेक्ट किया, इस पे गए And देन फिल्टर पे क्लिक करना है हमने, home sort and filter and then filter पे हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप देखें कि अब हमारे पास ये बटन अपीयर हो गए हैं। अब आप इसकी बेस पे फिल्टर को सिलेक्ट भी कर सकते हैं और इसकी बेस पे हर फिल्टर को चेंज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि सिर्फ मेरे पास डेटा आए बेकरी का, तो मैं ओके करूँगा, सिर्फ बेकरी का डेटा आ गया। अगर मैं चाहता हूँ कि साथ में मीट का डेटा भी आए तो मीट भी आ गया, ठीक है। अगर मैं चाहता हूँ सारे हैं तो सभी को सिलेक्ट कर लूँगा। अगर मैं चाहता हूँ कि ये ए टू जी हो इसकी बेस पे, तो ये मैंने कर लिया। मैं चाहता हूँ कि ये हो स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, तो इसकी बेस पे कर लिया। साथ में मैं चाहता हूँ कि सिर्फ डेटा बीफ का हो। याद है आपको दो कैटेगरीज और तीन कैटेगरीज, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अगर हम चाहें तो इसको सभी को सिलेक्ट कर लें, तो ये डिपेंड करता है कि आप ये बटन लगा के करना है या बटन के बगैर करना है, ठीक है। यूजुअली बटन लगा के इस तरीके से ज़्यादा ईजी हो जाता है। ये मैंने रिमूव कर दिए, ये दोबारा फिल्टर वाले बटन इसे लग गए। तो डाटा को फिल्ट्रेशन या सॉर्टिंग इस तरीके से करते हैं, ठीक है। अब अगला स्टेप ये है कि सॉर्ट बाय डेट और कलर। इसको कैसे करना है कि यहाँ पे अगर बाय डेट करना है ना, तो सिंपली आपने क्या करना है, ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट पे जाना है।
ठीक है, तो ये देखें सेवन ट्वेंटी, ठीक है, twenty three July, twenty four, twenty five, oldest to newest. तो यहाँ से न्यूएस्ट टू ओल्डेस्ट जाना है तो इस तरीके से, ठीक है, वही आपको सारा लिखा हुआ नज़र आ रहा है। अगर आपने होटल में सॉर्ट बाय कलर करना है तो इस पर जाके सॉर्ट बाय कलर कर लेंगे, ठीक हो गया कि जिसका कलर ये है सॉर्ट बाय कलर, तो इसको आपने कैंसिल करना है तो आप सिंपली क्या करेंगे, सॉर्ट बाय कलर को अनचेक कर देंगे। यहाँ से फिर दोबारा आप इसको चेंज कर रहे हैं। अगर आप एम्प्लॉयज़ को ए टू जी करना चाहते हैं इस तरीके से, फूड का जिससे ज़्यादा खर्चा आया तो आप इस तरीके से कर लेंगे। तो ये आप पे टोटली डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से किसी चीज़ को यूटिलाइज़ कर रहे हैं। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग। अब यहाँ पे more ways to filter the data, on the hotel cell click the filter button कर लिया, फिर वो कहता है then click the number filter, number filter पे गए और वो कह रहा है कि देन अबव एवरेज पे करें, ठीक है, अबव एवरेज यानी कि इस होटल के कॉलम की जो एवरेज थी उससे ज़्यादा किसका खर्चा है, अबव एवरेज, ठीक है। और अगर मैं इसी पे जाके बिलो एवरेज करूं तो बिलो एवरेज खर्चा ये है। एवरेज कौन सी, सारी की सारी इस कॉलम की एवरेज जो आई है उसकी बेस पे हम सेलेक्ट कर रहे हैं होटल को, ठीक है, नंबर फिल्टर लगा के। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे टॉप टेन लेने हैं या टॉप फाइव लेने हैं तो इस तरह से टॉप फाइव भी आ जाएंगे, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि टॉप कोई भी नहीं लेना, टॉप टेन लेने हैं तो टॉप टेन इस तरीके से आ जाएगा। तो नंबर फिल्टर का ये फ़ायदा है कि आप अपनी मर्ज़ी से यूटिलाइज उसे कर सकते हैं। अब इसके अंदर अगर मैं कहूँ अबव एवरेज तो अबव एवरेज आ गई, अबव एवरेज को आप अनक्लिक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद अगर आप ग्रेटर देन करें तो ग्रेटर देन ट्वेंटी फाइव फूड का जिसका खर्चा आया वो देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किया ग्रेटर देन, यहाँ पे मैंने लिख दिया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। एंड करना है इज ग्रेटर देन एंड, ठीक है, ट्वेंटी फाइव। एंड का मतलब है कि अगला फंक्शन भी आप लगा सकते हैं, ठीक हो गया। ओके किया तो आप देखें ट्वेंटी फाइव से ऊपर जिनका खर्चा आया वो यहाँ पे आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव के साथ ग्रेटर देन के अंदर ये भी लिखूं एंड इक्वल्स टू या एंड, uh, लेस देन सिक्सटी फाइव, मैं कहता हूँ कि पच्चीस से पैंसठ के दरमियान हो तो इस तरीके से आ जाएगा। फिल्टर को रिमूव करना है, सिंपली कस्टम फिल्टर को क्लिक करें और यहाँ से इसको रिमूव कर दें, या बेसिकली आप क्या करें नंबर फिल्टर को ही अबव एवरेज करें या फिर इसको अनचेक कर दें। तो इस तरीके से आप फिल्टरेशन इसकी भी कर सकते हैं, ठीक है जी। तो फिल्टर, सॉर्ट एंड फिल्टर बड़ा आसान है और ये एक बटन के अंदर आप सारा कुछ कर सकते हैं।
देन हम टेबल्स पे चलते हैं। तो ये हैं जी हमारे टेबल्स। टेबल्स के अंदर हमने क्या करना है, simply click inside the data to the right and then click insert table okay, click insert table okay, ठीक है। तो हमने किया क्या है, बेसिकली डेटा के राइट पे क्लिक किया, इंसर्ट पे गए और टेबल पे गए, ओके कर दिया, तो ये ऑटोमेटिकली टेबल के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। ठीक हो गया। अब यहाँ पे उसने कहा now you have a table which is collection of cells that has special features. For starters a table gives you banded rows of for easier reading. ठीक है, फिर you can also create new rows easily in the empty cell under meat type some text and then press enter. For example यहाँ पे मैं लिखता हूँ गोश्त, तो ये ऑटोमेटिकली टेबल का हिस्सा बन गया। यहाँ पे मैं लिखता हूँ करी, तो ये भी टेबल का हिस्सा बन गया। ठीक है, तो इस तरीके से ये टेबल का हिस्सा बन जाएगा। ठीक हो गया। अगर आप, उसने कहा you can also create columns easily in the lower right corner of the table, click the resize handle and drag it to the right two columns. यहाँ से पकड़ा, ये देखें जी दो कॉलम और बन गए ऑटोमेटिकली। ये वाला इसको इधर किया तो इधर को आ गए, इधर किया तो इधर को चले गए। तो इस तरीके से आप इसमें कर सकते हैं। तो यहाँ पे कॉलम भी ऐड हो गए और टेबल भी ऐड हो गया। ठीक है, एक्स्ट्रा क्या है, try changing the table style, first click inside the table and then table tools design tab appear. ठीक है जी, ये हमने कर लिया। टेबल डिज़ाइन यहाँ पे क्लिक हो गया। आप देखें मैंने बाहर क्लिक किया तो, तो यहाँ पे टेबल डिज़ाइन नहीं आ रहा। इसके अंदर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे टेबल डिज़ाइन आ गया। टेबल डिज़ाइन के अंदर ये स्टाइल है, इनको चेंज करते जाएं आप, टेबल डिफरेंट किस्म के यहाँ पे बना सकते हैं। ठीक है, लेकिन स्टार्ट में हमारे पास कुछ भी नहीं था। ये गौर करें, मैं कंट्रोल जी कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि ये हमारे पास ऐसे था। हमने इंसर्ट पे जाके टेबल पे क्लिक किया, ओके कर दिया, तो ये टेबल बन गया था। ठीक है, फिर अगली क्या चीज़ है, उन्होंने बोला है select the cell under the total, total के अंदर सेलेक्ट सेल करना है, अब ऐड करना है सभी को, आल्ट इक्वल टू दबा के प्रेस एंटर करें। ठीक है जी, तो यहाँ पे ये सारा हमारे पास सम हो गया। The sum formula gets fill down for so. ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये इसको एडजस्ट कर लेगा उसकी विड्थ के हिसाब से। हमने क्या किया बेसिकली, हमने सभी को सम किया, यहाँ पे आके आल्ट इक्वल टू मार के एंटर किया है। ठीक है, और यहाँ से डबल क्लिक करके इसको एडजस्ट कर लिया। तो इस तरीके से आप टेबल्स को बना सकते हैं और उसको प्लस माइनस कर सकते हैं। ट्राई पुटिंग अब इसमें करते हैं select any cell within the table on the right and top of the Excel window the table tool design will appear. On the tab click total row. यहाँ पे जाके टेबल डिज़ाइन और वो कह रहा है कि टोटल रो पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद in the total of 24,000 is added to the bottom of the table. उन्होंने बोला है at the top of the Excel window the table tool design, select any cell within the table, table tool design और इसके अंदर total row, on the on that tab click total row. Total row पे क्लिक किया, करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली टोटल आ गया। अगर हम टोटल नहीं करते तो इसका टोटल नहीं होता, तो ऑटोमेटिकली टेबल जब आपका होगा उसके अंदर टोटल रो भी आप कर सकते हैं। But if if you wanted an average click the cell 24,000, इसके ऊपर क्लिक किया, इसको नीचे लाए तो ये आप एवरेज पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली एवरेज आ जाएगी। काउंट करेंगे तो इसका काउंट आ जाएगा, काउंट नंबर करेंगे तो इसका नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो मैक्स करेंगे, मेन करेंगे, जो जो हम डिस्क्राइब फंक्शन के साथ पाइथन में करते हैं वो यहाँ पे करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा। तो मैंने ये इसको सम पे कर दिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टोटल लिखा हुआ है। अगर आप यहाँ पे एवरेज करेंगे तो यहाँ पे भी आपको एवरेज ही करना पड़ेगा, ठीक हो गया। तो मैं इसको टोटल ही रखता हूँ बेसिकली, टोटल, और ये कर दिया, ठीक है। आप इसको एक और तरीके से कर सकते हैं। मैं इसको टोटल रो को रिमूव करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट टी करें, टोटल आ जाएगा सिंपली कंट्रोल शिफ्ट टी करने से टोटल हो गया, ठीक है जी। नेक्स्ट चलते हैं ड्रॉप डाउन्स। अब यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ क्या है, ड्रॉप डाउन लिस्ट जो आपको बड़ी हेल्प करती है। कैसे, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने क्या करना है, 3 department name to be valid entries for each time. मतलब हमारे पास डिपार्टमेंट नेम है, ठीक है, हम चाहते हैं कि हमेशा उनकी वैलिड एंट्री आए, ठीक है। कैसे देखते हैं, उसमें यह कहता है कि drop down list makes data entry easier for people, here's how to be done, how to do one. We want only 3 departments names to be valid entries for each of the foods on the right. Those departments are produce, meat and bakery. ठीक है, यहाँ पे क्या क्या है, produce, meat and bakery. Click and drag to select the yellow cells under department. Click and drag कर लिया। On the data tab click data validation, data पे गए, डेटा वैलिडेशन पे क्लिक किया, and then under allow click list.
Under allow click click list कर दिया, ठीक है। अब उसने कहा है कि in the source box type produce meat and bakery, यहाँ पे हमने टाइप करना है प्रोड्यूस मीट एंड बेकरी कर दिया। Make sure to put commas in between them, click okay when you are done, okay कर दिया। अब वो कह रहा है कि now click the yellow cell next to apples and you will see a drop down menu. यहाँ पे आके ये देखें ड्रॉप डाउन मेन्यू आ गया, इसको बोलते हैं ड्रॉप डाउन लिस्ट। ये हमने अभी क्रिएट की और अभी लगा दी इसके अंदर। अब इसके थ्रू आप अपनी मर्ज़ी से यहाँ पे डिफरेंट किस्म की चीज़ें लगा सकते हैं। मतलब एप्पल्स है तो क्या है जी, प्रोड्यूस है, बीफ है तो मीट है, बनाना है तो प्रोड्यूस है, लेमन है प्रोड्यूस है, ब्रोकली है प्रोड्यूस है, produce, ham, meat, bread, produce नहीं ब्रेक बेकरी में जाएगा, चिकन मीट में आ जाएगा, कुकीज़ बेकरी में चला जाएगा, केक्स बेकरी में चला जाएगा, फ्राइज बेकरी में जाएगा मेरे ख्याल से। तो आप इस तरीके से ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे। इससे क्या होता है कि आपके कभी भी स्पेलिंग गलत नहीं होते। यहाँ पे जो तीन कैटेगरीज हैं वो वैसे की वैसे आती हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको फ़िल्टर और सॉर्ट करने में बड़ी हेल्प मिलेगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम जाते हैं डेटा के अंदर, बल्कि होम के अंदर, होम के अंदर सॉर्ट एंड फिल्टर में जाके फ़िल्टर पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देखें तीन चीज़ें हैं। अगर हमारे यहाँ पे स्पेलिंग गलत होते, फॉर एग्जांपल पी इसका छोटा होता और यहाँ पे एस आया होता, तो हम क्या करते। फ़िलहाल तो ये हमने लिस्ट बनाई है, आप देखें यहाँ पे स्पेलिंग भी नहीं चेंज होंगे, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, जब आप एक दफ़ा ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लेते हैं सेलेक्ट करने के बाद, तो इसका फ़ायदा ये होता है कि आप चाह के भी इसके स्पेलिंग चेंज नहीं कर सकते और यहाँ पे तीन कैटेगरीज आपको दिखती हैं, आप उस हिसाब से उन्हें फ़िल्टर आउट कर सकते हैं इजीली, जैसे हमने सॉर्टिंग एंड फिल्टर में ये सारी चीज़ें देखी थी। ठीक हो गया जी। अब इससे अगली वाली चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्या जी, आप देखें कि वो कहते हैं कि in the column F click a cell with the department कर लिया, and then click meat. For example यहाँ पे क्लिक मीट, यहाँ पे उन्होंने कहा था डिपार्टमेंट के अंदर मीट को क्लिक किया, create a table by press control T and then okay, okay कर दिया। अब यहाँ से टेबल बन गया, ठीक है। Now you set up data validation again in column D, select all the departments, यहाँ पे कर लिया सेलेक्ट, डेटा पे गए, डेटा वैलिडेशन पे गए, इस पे क्लिक किया, अलाउ में लिस्ट चले गए और यहाँ पे सोर्स की जगह पे हमने इस बटन पे क्लिक करके ये तीनों को सिलेक्ट कर लिया। पहले हमने लिखा था यहाँ पे खुद से, अब हमने क्या किया, हमने इन तीनों को सिलेक्ट करके ओके कर दिया, ठीक है। तो ये देखें यहाँ पे ड्रॉप डाउन में वो लिस्ट आ गई जो हमने वहाँ पे बनाई हुई थी, ठीक हो गया। तो बेसिकली आप अपना कॉलम बना के भी वहाँ पे लिस्ट जो है उन्हें लिख सकते हैं, ठीक हो गया जी। तो इस तरीके से आप ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लेंगे।
एट नंबर पे चलते हैं एनालाइज पे। ये डेटा एनालिसिस के लिए बहुत ईजी और आसान चीज़ है, लेकिन आपने देखना कैसे। Here how to use the analyze data quickly. Click and drag to cell, select all the cells on the right. Click and drag all the cells and then click this button in the lower right corner. Click and drag all the cells, select all the cells on the right and then click this button. इस पे क्लिक किया, इस पे क्लिक किया, ये बटन आ गया। कंट्रोल क्यू से भी आ जाएगा, मतलब ये इस पे क्लिक करने के बाद इस पे क्लिक किया तो आपके पास ये ओपन हो गया। On the panel that appears data bars, वो कहते हैं कि डेटा बार्स पे क्लिक करें तो ये आपको डेटा बार्स इस तरीके से आ जाएंगी, ठीक है। आप इस पे जाएं और दोबारा से वो आएगा। डेटा बार्स के बजाय अगर कलर रखना चाहते हैं तो कलर्स आ जाएंगे बेस्ड ऑन देयर इक्विवेलेंट या इक्विवेलेंसी। डेटा बार्स करनी है डेटा बार्स आ जाएंगी। कलर को रिमूव करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन आप पे डिपेंड करता है कि आइकन सेट ये किस तरीके से आपने करना है। तो कंट्रोल जी करके मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखा देता हूँ कि आपने किस तरीके से एनालिसिस को यहाँ पे करना है। टॉप टेन क्लियर, ये सारी चीज़ें आप कलर कर सकते हैं डिफरेंट कोडिंग की बेस पे। On the panel that appears click the clear format. अब यहाँ पे जाने के बाद अगर इसको रिमूव करना है तो आप क्या करेंगे, क्लियर फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे। बेसिकली हमने किया क्या है, डेटा को सिलेक्ट करने के बाद उनको डिफरेंट शेडिंग दे दी है उसी के अंदर ही, ठीक है। अगर आप चार्ट्स की शेडिंग देना चाहें तो वो भी आप दे सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके चार्ट को चार्ट बना देंगे, ठीक है। लेकिन ये हम आगे देखते हैं चार्ट्स के अंदर। तो इसको क्विकली करने के लिए हमारे पास क्या तरीका कार है, क्लियर फॉर्मेट, इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल क्यू दबाया तो हमारे पास ये आ गया, डेटा बार्स हमने लगा दी, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं, इस पे गए, कंट्रोल क्यू दबाया, क्लस्टर्ड पे गए, उसने बोला है कि on the panel on chart then clusters पे क्लिक करें। तो ये देखें हमारे पास ये इस तरीके से क्लस्टर बन चुके हैं डिफरेंट किस्म के। कैटेगरी का क्लस्टर भी आ सकता है, अक्टूबर, ये वो सारी चीज़ें हम अपनी मर्ज़ी से लगा सकते हैं। तो इस तरीके से क्लस्टर चार्ट हमारे पास बन जाएंगे, ठीक है जी।
तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, new cluster column chart appear, move it anywhere you would like, notice that each product has three columns, one of each month of sales. ठीक है, यहाँ पे हमने देखा कि तीन कॉलम है हर किसी के, तो आप ये देखें इस तरीके से, और हर किसी के तीन तीन चार्ट बन रहे हैं, अब बार्स बन रही हैं। तो इस तरीके से आप एक्सेल के ऊपर इसे यूटिलाइज कर सकते हैं। देन हम चलते हैं, उसने कहा यहाँ पे क्लिक करें, कंट्रोल क्यू दबाएं, on the panel that appears click spark line, spark line पे क्लिक किया एंड देन क्लिक लाइन बटन कर दिया। तो ये देखें आपके पास उसकी ट्रेंड लाइन आ जाएगी कि किस तरीके से वो जा रहा है, अप एंड डाउन, मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर कैसे वो मूव किया, ज़्यादा हुआ है कम हुआ है, क्या उस पर असर पड़ा है क्या नहीं पड़ा, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। उन्होंने कहा स्पार्क लाइन टूल पे जाएँ तो आप इसको डिज़ाइन टैब में जाके इसको क्लियर भी कर सकते हैं या इसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मतलब तीन के तीन आप देखें तीनों की बार्स आ गई हैं, यहाँ पे क्लियर करना है तो क्लियर कर देंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल क्यू के बाद स्पार्क लाइन आपको कॉलम या डिफरेंट किस्म की चीज़ें यहाँ पे बताता है। आप यहाँ से डिज़ाइन भी चेंज कर सकते हैं उसका ऊपर से, ठीक है, डिफरेंट कलर्स दे सकते हैं। और अगर आप इसके ऊपर क्लिक करें स्पार्क लाइन में जाने के बाद आप लो पॉइंट, हाई पॉइंट, ये सारी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। First point, last point, line में भी ऐड कर सकते हैं। तो आप डिफरेंट किस्म की अपनी फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं, कलर्स भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप स्पार्क लाइन को यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको क्लियर करता हूँ एंड देन हम चलते हैं नाइन चार्ट्स पे। बेसिकली चार्ट्स क्या हैं, आपने क्या करना है, anywhere in the table select किया, देन राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद इंसर्ट किया, इंसर्ट करने के बाद नहीं यहाँ पे इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इंसर्ट किया और रिकमेंडेड चार्ट के ऊपर क्लिक कर दिया, तो ऑटोमेटिकली आपके पास रिकमेंडेड चार्ट्स आ जाएंगे। आप किसी भी चार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद उसको चेंज कर सकते हैं। मैंने ओके किया तो हमारे पास ये बार चार्ट आ गया। अब इसके यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं बार चार्ट डिफरेंट किस्म के हैं, आप उसके अंदर बना सकते हैं। ठीक है, ये देखें इस तरीके से बहुत ज़्यादा बार चार्ट बन सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे चेंज कलर करना चाहूँ तो मैं अपनी मर्ज़ी से कलर रख सकता हूँ। स्विच रो टू कॉलम जिसे हम ट्रांसपोज कहते हैं तो इस तरीके से हो जाएगा। बैक उसी तरीके से चला गया। देन चेंज चार्ट टाइप करनी है तो यहाँ पे मैं इसको लाइन चार्ट में भी कर सकता हूँ। तो ये देखें ये लाइन चार्ट में हो गया। तो इस तरीके से आप बहुत सारे पंगे इसके साथ ले सकते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं दोबारा से इसमें ऐड करता हूँ, रिकमेंडेड चार्ट में जाके लाइन चार्ट ऐड कर देता हूँ तो लाइन चार्ट बन जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली आप यहाँ पे ऐड चार्ट एलिमेंट में जाके बहुत सारे एलिमेंट यानी कि axis of primary, secondary, chart title, axis title, data labels, अभी आपको मैं बताता हूँ। ये वहाँ से भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ से भी, ठीक है। एक्सिस ऐड करने हैं मैंने, एक्सिस आगे, एक्सिस टाइटल भी ऐड करते हैं, डेटा लेबल्स ऐड करते हैं, डेटा टेबल्स ऐड करेंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा। एरर बार्स आ जाएंगी, लीजेंड्स आ जाएंगे, ठीक है, ट्रेंड लाइन आ जाएगी, अप्स एंड डाउन बार्स आ जाएंगी, ठीक है। तो बेसिकली आप फिर यहाँ पे क्लिक करके इसका टाइटल भी लिख सकते हैं, for example price, axis line, something like year, years यहाँ पे आ गए। तो इस तरीके से आप बहुत ही अच्छे किस्म का बार चार्ट या लाइन चार्ट या डिफरेंट किस्म के जितने भी चार्ट हैं वो आप बना सकते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद insert recommended chart, pie chart भी बना सकते हैं सिंपली, ठीक है। तो मेरे एक क्लिक से ये पाई चार्ट बन गया और इसके अंदर डिफरेंट किस्म की किस्में भी हैं पाई चार्ट की। और आपको मज़े की बात बताऊं, आप इस तरीके से सेपरेट भी कर सकते हैं पाई चार्ट को अपनी मर्ज़ी से। मैं अक्सर ये वाली चीज़ ज़्यादा करता होता हूँ और इनको यहाँ पे फिर डेटा लेबल्स ऐड करके अपनी मर्ज़ी से डेटा लेबल्स भी लगा सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है आपने करना क्या है अपने डेटा के साथ, ठीक है जी। तो ये तो हो गया डेटा टेबल्स वगैरह। अब यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कैटेगोरिकल एक्सिस और वैल्यू एक्सिस इस तरीके से होने चाहिए। अब यहाँ पे कॉन्फ्रेंस अटेंडेंस है, ईयर्स हैं यहाँ पे और यहाँ पे न्यूमेरिकल डेटा। तो यूजुअली बार चार्ट के अंदर न्यूमेरिकल डेटा लेफ्ट साइड पे यानी कि वाई एक्सिस पे आना चाहिए और यहाँ पे कैटेगोरिकल एक्सिस यानी कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस के ऊपर कैटेगरीज आनी चाहिए, ठीक है। आप इसको पढ़ लेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। फिर देन आप क्या कर सकते हैं, बेसिकली सेकेंडरी एक्सिस भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंडरी एक्सिस जैसे यहाँ पे ऐड हुआ है, you can also make a combo chart, line chart अलहदा और कॉन्फ्रेंस चार्ट अलहदा बनाया, ठीक है। उसके लिए क्या करना है, आपने क्लिक करना है link at the bottom of this sheet, मतलब यहाँ पे आप ये जो लिंक है create a chart from the start to finish आप करेंगे क्लिक तो इस तरीके से आपके पास वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखें आपके पास यहाँ पे उसका पूरे का पूरा ट्यूटोरियल ओपन हो जाएगा। तो बेसिकली मैं इस पर नहीं जाता अभी, आपको सिंपल चार्ट जो बनाना सिखाया है हम उसी पे रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं पिवट टेबल्स पे। पिवट टेबल्स क्या होते हैं, summarise data with pivot table क्या होते हैं। Look at the date, sales person, product and amount columns. Date, sales person, product and amount column, ठीक है, कर लिया हमने, देख लिया जी। Which product is the most profitable, अंदाज़ा लगाएं, 1600 के साथ सोडा है, ठीक है। और which sales person is the leader seller, ठीक है। यहाँ से हम लगाएंगे तो अमाउंट इसकी है जनाब अली मारिया की सबसे ज़्यादा, ठीक है। When we created this pivot table, the pivot table we click a few button so that the data could be summarized. Now we know which product is the most profitable. Now you will pivot the data so that you can find out which salesperson is the larger या leading seller. Sorry, right click any cell, कर लिया inside the pivot table and then click show field list. Show field list.
यहाँ पे कह रहा है right click any cell in the data, pivot table के अंदर किया और शो फील्ड लिस्ट कहाँ पे गई, hide field list, show field list. तो ये हमारे पास फील्ड लिस्ट आ गई यहाँ पे, ठीक है। अगर आपने डेट, डेट ऐड करनी है तो यहाँ पे डेट ऐड हो गई है, तो आप इस तरीके से इसको प्लस माइनस कर सकते हैं। पिवट टेबल के अंदर बियर मई जून, बियर टोटल, तो सोडा टोटल, इस तरीके से चीज़ें ऐड होती हैं। तो आप इसको इंटरैक्टिव टेबल बना के अपनी मर्ज़ी से देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट, अमाउंट और ये सारी चीज़ें कैसे आई, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप अपनी मर्ज़ी से डिफरेंट चीज़ें जो हैं उन्हें सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने सेल पर्सन को सिलेक्ट किया, ठीक है, तो मई के अंदर जो सेल हुई वो आने की ज़्यादा है, जून के अंदर आने की ज़्यादा है, यहाँ पे मार्क की ज़्यादा है, सोडा में जुलाई में मारिया की ज़्यादा है। तो इस तरीके से प्लस माइनस करके सम ऑफ अमाउंट जो है वहाँ पे आ जाती है और पिवट टेबल इंटरैक्टिव टेबल बन जाता है। अब यहाँ पे क्रिएट पिवट टेबल कैसे बनाना है हमने, click a cell inside the data on the right and then click on insert. Insert करने के बाद पिवट टेबल पे जाके क्लिक कर देना, ठीक है। In the dialog that appears click existing worksheet, pivot table पे क्लिक किया, यहाँ पे लिख दिया एग्जिस्टिंग वर्कशीट, ठीक है। एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे क्लिक किया and then type C forty two in the location. Location हम यहाँ पे क्या करेंगे, सी फोर्टी टू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। सी फोर्टी टू ये बनता है, C forty one, C forty two ये वाला बनता है, ठीक है। नहीं, जी फोर्टी टू हो गया, सी फोर्टी टू ये वाला बनता है। तो उन्होंने बोला कि सी फोर्टी टू आप लिख दें, ठीक है। तो सी फोर्टी टू लिख दिया जनाब, and in the location box click okay. फिर क्या करना है, at the top of the pane click check, check box for product, okay किया, प्रोडक्ट का चेक बॉक्स किया, ठीक है। When you do that the product fields get added to the row, यहाँ पे आगे वाकई में, ठीक है। एंड देन अमाउंट पे क्लिक करेंगे तो ये अमाउंट आ गई उसकी ऑटोमेटिकली। तो यहाँ से टेबल स्टार्ट हुआ पिवट का, जो जो चीज़ें ऐड करनी वो करते जाएं, ठीक है। तो मैं सेल्स पर्सन भी ऐड करता हूँ या डेट ऐड करता हूँ तो उस हिसाब से आ जाता है, सेल्स पर्सन के हिसाब से आ गया। मंथ्स मैं रिमूव कर देता हूँ, मंथ्स डालूंगा तो मंथ्स के हिसाब से आ जाएगा, अदरवाइज ऐसे आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा बियर की सेल की है एने ने, सोडे की की है मारिया और मार्क ने, वाइन की है लोरा ने और मार्क ने, ठीक है। तो ग्रैंड टोटल इतना बनता है। अगर आपने मंथ्स वाइज डिवाइड करना है तो इस तरीके से आ जाएगा, नहीं करना तो इस तरीके से। तो पिवट टेबल एक इंटरेक्टिव टेबल हो जाते हैं, ठीक है जी। तो इसी के साथ जो हमारा आज का ट्यूटोरियल था वो ख़त्म होता है और नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम ज़रूर मिलते हैं जिसमें हम बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने वाले हैं। तो ये शीट जो मैंने अभी आपको दिखाई ये कैसे निकालनी है मैं आपको वो बता देता हूँ। यहाँ पे कैंसिल करें, ओके कर दें, जस्ट अ मिनट, वो जो एक्सेल है वो सेव कर रहा है, यहाँ पे बंद हो जाएगा एक्सेल। तो आप सिंपली जो है इसको भी मैं बंद करता हूँ, यहाँ पे एक्सेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद welcome to Excel, welcome to Excel के नाम से शीट है जो आपके ऑफिस के अंदर ऑलरेडी मौजूद है। इस पे आपको क्लिक करने के बाद क्रिएट करेंगे तो इस तरीके से ये सारी की सारी आपके सामने जितने भी आज हमने फंक्शन देखे बड़े इंपॉर्टेंट वो आपके सामने आ जाएंगे। तो इंशाल्लाह हम और भी लर्न करने वाले हैं। स्टे ट्यून्ड, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें एंड अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें। आज की असाइनमेंट जो है वो ये है कि आपने ये सारी फ़ाइल बना के एक्सेल की फ़ाइल आपने मुझे सेंड करनी है Telegram के ऊपर। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।